नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel music director Anand Maurya में। आज मैं आपको बताने वाला हूं स्केल चेंज के बारे में। इस वीडियो को आप पूरा अंत तक देखिएगा और हाँ, जो नए लोग हैं तो मेरे चैनल से बने रहिए, क्योंकि मैं वोकल मिक्सिंग का और आपको रिदम बनाने का और पूरा मान लीजिए कंप्लीट म्यूजिक मैं आपको सिखाने वाला हूं इस चैनल के माध्यम से। तो मेरे चैनल पे बने रहिएगा और ये वाला पूरा फुल वीडियो वो लोग भी देखें जो अभी नए हैं और पुराने हैं, क्योंकि स्केल चेंज के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं कि स्केल, क्योंकि बहुत ही लोग दूसरे जगह से म्यूजिक बनवाते हैं लेकिन वो स्केल नहीं जानते हैं कि ना कैसे चेंज किया जाए। तो इसके बारे में मैं बताऊंगा कि कैसे स्केल चेंज किया जाता है। और जो प्रोजेक्ट है आप बना है खुद से म्यूजिक, कोई बोल दिया कि हाँ भैया ये इस स्केल में कर दीजिए, तो उस स्केल में दो मिनट में आप कर कर उसको भेज सकते हैं। तो कैसे करेंगे इस वीडियो में देखेंगे। आप मेरे वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि आप स्किप कीजिएगा तो ये नॉलेज आप भूल जाइएगा। तो चलते हैं अपने डेस्कटॉप की तरफ, देखते हैं कैसे स्केल को चेंज किया जाता है। उससे पहले आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और बेल आइकन को दबा दें, क्योंकि मैं इसी तरीका का वीडियो हरदम लाता रहता हूं। तो चलते हैं अपने डेस्कटॉप की तरफ। यहाँ पर देखिए मैं एक प्रोजेक्ट ले लिया हूँ जिसमें मेलोडी बजा है, ये देखिए मेलोडी है, ठीक। और यहाँ पर मेरा रिदम बनाया हूँ, जो भी रिदम इस गाने का बनाया हूँ। तो मैं ज़्यादा नहीं सुनाऊंगा क्योंकि कॉपीराइट आने का दिक्कत होता है। ये देखिए मेलोडी है। तो इसमें देखिए स्केल कैसे चेंज करना है, तो देखिए आप प्रोजेक्ट पूरा रखे हैं तो स्केल चेंज करने में कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से मैं ऑल सेलेक्ट किया, ठीक, यहाँ से, और इस पर क्लिक किया, किसी एक पे क्लिक किया, फिर से कंट्रोल ए, जितना होता है आपने कीबोर्ड से कंट्रोल ए दाबिएगा। इसको देखिए ई माइनर में है तो एक मैं नीचे कर रहा हूँ कीबोर्ड के मदद से, नीचे किया एक, तो ये हो गया आपको डी शार्प। फिर से एक कर रहा हूँ तो ये हो गया आपको डी, फिर नीचे किया तो सी शार्प, फिर नीचे किया तो सी। इसको आप किसी भी स्केल में आप ऊपर नीचे कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये इसमें ज़्यादा कुछ मतलब दिक्कत नहीं होता, म्यूजिक में भी कुछ अंतर नहीं पड़ता है, सेम म्यूजिक बजेगा, जैसे कि केवल स्केल आपको चेंज रहेगा। ये देखिए, फिर से अगर आपको करना है, देखना है, देखिए यहाँ से सी है मेरा, ठीक सी है, तो यहाँ से फिर से मैं ऑल सेलेक्ट किया, यहाँ पर जितना मिडी है, ये रिदम नहीं कर रहा हूँ मैं, मिडी पार्ट कर रहा हूँ जो है। यहाँ पर किया मैं, ऊपर में किया सी से, फिर से मैं कर रहा हूँ C sharp, D, D sharp, फिर ई, ई में कर दिया। देखिए फिर से मैं इसको ऊपर में कर रहा हूँ, एफ कर रहा हूँ, तो एफ कर दिया इसको। मैं इसी को फिर करना है मुझको एफ शार्प, एफ शार्प में कर दिया। ये हो गया मेरा ओपन जो डाटा है, इसको मैं कर रहा हूँ तो ऊपर नीचे जितना भी है स्केल कर सकता हूँ, किसी भी स्केल में मैं इसको कर सकता हूँ, कोई मतलब कि मेरा दिक्कत नहीं होगा। और एक हो गया कि आप अगर कहीं दूसरे जगह से म्यूजिक बनवा रहे हैं, जैसे कि आप मुझसे ही म्यूजिक बनवा कर अपने स्टूडियो में काम कर रहे हैं, सिंगर आ गया और सिंगर आ गए तो उसको करना ही करना है। तो यहाँ पर देखिए मैं अपना इसका ट्रैक कोई भी ले लेता हूँ, कोई भी मान लीजिए कि ट्रैक है, यहाँ से मैं एक ट्रैक लिया, ठीक, इसको मैं ट्रैक इस पर डाल दिया और ये है देखिए ई माइनर में है ये भी, ठीक, ये वाला ये मेरा ई माइनर में है, ठीक, तो ई माइनर में है ये, तो मुझको इसको और हाई करना है, मान लीजिए कि एफ शार्प करना है, तो इस पर मैं क्लिक किया, ये सिलेक्ट हो गया। उसके बाद मैंने देखिए यहाँ पर ट्रांसपोर्ट इस तरीका से एक कर दिया तो मेरा हो गया, आपको ये ई है तो एफ शार्प, ई एफ हो गया, और दो कर दूंगा तो एफ शार्प हो गया। जैसे कि आप इस तरीके से मैं एक मोनो ले लेता हूँ, इसमें यहाँ पर ऑटो ट्यून ले लेता हूँ। जैसे कि देखिए यहाँ पर होता है सी होता है, सी शार्प होता है, यहाँ पर इस ये डी फ्लैट है तो डी फ्लैट को ही सी शार्प कहा जाता है। यहाँ पर देखिए माइनर में कर देता हूँ तो वही चेंज हो जाएगा, सी सॉरी मेजर में कर रहा हूँ तो भी नहीं हो रहा है। तो ये देखिए सी शार्प ही होता है, यहाँ पर देखिए सी शार्प लिख दिया, यहाँ पर फ्लैट लिखा हुआ है, यहाँ पर ई फ्लैट लिखा है, लेकिन इसको डी शार्प कहा जाता है, याद रखिएगा। तो यहाँ पर देखिए डी शार्प लिख दिया। तो इसी तरीके से ये देखिए एक एक बढ़ता रहता है, C, C sharp, D, D sharp, E, F, F sharp, G, G sharp, A, A sharp और बी। तो जैसे कि सा रे गा मा पा धा नी सा में जितना भी बारह सुर होता है ये टोटल वही चीज़ है, दो दो चार दो छः दो आठ दो दस दो बारह, बारह होता है सी से लेके बी तक बारह होता है। तो इसमें ही देखिए हो गया ये, और इसमें आपको चेंज करना है तो दो में ऊपर कर दिया, ठीक, ये इसको मैं सब म्यूट किया हूँ, ये इसी को मैं सुना रहा हूँ। देखिए शुरू में कैसा था, देखिए हाफ नोट में बढ़ा रहा हूँ, मतलब कि ई है तो एफ कर रहा हूँ, अब मैं और हाफ नोट बढ़ा रहा हूँ और मैं देखिए यहाँ पर जीरो किया। मैं इसको नीचे करना है तो कैसे करूँगा, ये देखिए यहाँ पर जो कर रहा हूँ स्कॉलर बटन से कर रहा हूँ, याद रखिएगा स्कॉलर बटन से। तो ये है ई, इसको मुझको करना है डी शार्प, डी शार्प में करता हूँ पहले, तो डी शार्प के लिए एक माइनस नीचे कर देना है, ठीक। और मैं इसको कर देता हूँ नीचे, ये हो गया आपको डी हो गया आपका, दो में नीचे किया ई है तो हो गया डी शार्प फिर डी। देखिए जैसा कि यहाँ पर हुआ है, ये देखिए यहाँ पर ई है तो ई को मैं दो बार नीचे किया तो डी हो गया, तो डी हो गया। इसी तरीका से करना है आपको। यहाँ पर देखिए जैसे बता दिया, तो यहाँ पर आपको दो बार किया हूँ, इससे ज़्यादा कीजिएगा तो ट्रैक जो है ख़राब हो जाता है। देखिए ट्रैक थोड़ा सा ख़राब हो रहा है तो उससे मतलब नहीं, आप रिकॉर्ड कर कर जहाँ से म्यूजिक बनवाए हैं वहाँ पर न कॉल कीजिए, मुझको इस स्केल में कर कर इसको मुझे दे दीजिए। तो जैसे मैं ये वाला फंडा बताया हूँ कि यहाँ से खोल कर ये वाला कीजिए कर कर वो खुद दे देगा आपको, इसमें टाइम नहीं लगता। वो कहेगा कि टाइम नहीं लगता है, कोई कोई Music Director है तो कहेगा कि भैया बहुत ही टाइम लगेगा, छोड़ दीजिए इसको, उसी में गवा लीजिए, इससे इससे। तो वैसे नहीं, आप जो स्केल है उस तरीका से कीजिए, जहाँ पर आप बनवा रहे हैं म्यूजिक वहाँ से आप स्केल के लिए आप बोल सकते हैं कि हाँ स्केल आप चेंज कीजिए, इसको इस स्केल में कीजिए। और नहीं करता है तो वो समझिए कि आपको धोखा दे रहा है, आप कहीं दूसरे से बनवाइए, क्योंकि आपका जब से ना सिंगर नहीं खुश रहेगा तो आपका स्टूडियो नहीं चलेगा। जो दूसरे जगह से म्यूजिक बनवा रहा है उसके लिए मैं बोल रहा हूँ ये बात। जो खुद म्यूजिक बना रहा है तो वो तो खुद मालूम है कि ना दो बार नीचे करूँगा, एक बार नीचे करूँगा तो ये स्केल में है तो ये स्केल में हो जाएगा। तो आप देखिएगा जो दूसरे जगह से म्यूजिक बनवा कर मंगाते हैं तो अपने वोकल के अनुसार कीजिएगा। मान लीजिए कि नहीं भी है तो आपका जिस स्केल में आ रहा है उस स्केल में कर कर यहाँ से ट्रांसपोर्ट जैसे बताया हूँ, यहाँ पर क्लिक कर कर आप कर लीजिएगा। ऊपर है चढ़ रहा है तो इसको प्लस में करना है, नहीं तो माइनस में है तो माइनस में करना है। तो इसी तरीका से आपको करना है। और ये स्केल चेंजर के बारे में मैं जो बताया हूँ स्केल चेंज करने का ये तरीका कैसा आपको लगा, कमेंट बॉक्स में एक कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा कि ये आपको कैसा लगा। आप वीडियो देखते हैं पर कमेंट नहीं करते हैं तो हम लोग का मनोबल छोटा हो जाता है कि कोई कमेंट नहीं कर रहा है। आपको कुछ मतलब प्रॉब्लम भी हो तो ऐसा नहीं है कि मैं इसका पूरा दाता हूँ, नहीं, इसके बारे में मतलब कि जानता हूँ पूरा हंड्रेड परसेंट नहीं, क्यूबेस के बारे में कोई भी हंड्रेड परसेंट नहीं जानता है। आपको और कुछ भी प्रॉब्लम होगा तो आप मुझे शेयर कर सकते हैं। मैं हो सकता है कि मैं बता भी सकता हूँ, नहीं भी बता सकता हूँ। जो मुझको समझ में आएगा, जो मुझको आता है, वो चीज़ मैं आपको ज़रूर शेयर करूँगा। आप प्रॉब्लम होगा आपको तो कमेंट में कमेंट कर दीजिएगा कि ये प्रॉब्लम हो रहा है। चाहे कुछ भी चीज़ रिदम बनवाना हो, जैसे कि रिदम कुछ नया आ रहा है जो लेटेस्ट है, ओल्ड नहीं, लेटेस्ट, जो लेटेस्ट में जो अभी मार्केट में सॉन्ग बज रहा है उसका रिदम चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, मैं ज़रूर उसका रिदम बनाऊंगा। थोड़ा सा मैं बोलबम के लेकर इधर बिजी था तो मैं किसी का काम नहीं कर पा रहा था। बहुत सारा कमेंट आता था, मुझे बहुत ही खुशी है कि आप लोग कमेंट करते हैं इतना प्यारा प्यारा, लेकिन मैं नहीं कर पाया, उसके लिए मैं आपसे सॉरी कह रहा हूँ। और आप लोग अब कमेंट कीजिए, आपका हर एक कमेंट मैं देखता हूँ और उसका सोल्यूशन मैं करने के लिए कोशिश करूंगा। रिदम के लिए आप मुझे संपर्क कर सकते हैं। और रिदम, मिक्स रिदम आपको चाहिए, कोई भी, चाहे ओपन डाटा चाहिए तो आप मुझे संपर्क कर सकते हैं। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। अगर आपको स्टूडियो खोलना है, आपको कुछ भी सामान चाहिए स्टूडियो का, जैसे कि सॉफ्टवेयर हो गया, रिदम हो गया, तो आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से कांटेक्ट मुझे कर सकते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट कर कर बताइएगा। जब तक ले चलते हैं, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नया धमाके के साथ। जब तक ले जय हिंद।